नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आकाश कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना यूटीब चैनल क्रेक आकाश आप सबका बहुत-बहुत श्वागत एक बार फिर से आपके अपनी यूटीब चैनल में दोस्तों आज मैं काफी खुस हूँ और आपको बताने वाला हूँ कि इस खुसी की वजह क्या है दोस्तों जिसका इंतजार हर एक यूटीबर को होता है और इस दिन के लिए काफी मेहनत करते हैं तो फाइनली बहुत दिन आज आ चुका है और अगर बात करूँ मैं तो ये निउस मुझे आज नहीं बलकि तेरा तारिक को मिली थी और क्या निउस है वो मैं आपको भी बताने वाला हूँ दोस्तो मैं बात करता हूँ मौनिटाइजेशन एनेवल होने की दोस्तो फाइनली मेरा चैनल का जो मौनिटाइजेशन एनेवल का प्रोसेस था वो कम्प्लीट हो चुका है और तकरीवन 6 महीने अंडर प्रोसेस रहने के बाद 13 दिसंबर को यानी पर्सों मेरा मौनिटाइजेशन एनेबल हुआ मैं वीडियो देना चाहता था मगर मैं पर्सों वीडियो नहीं बना पाया उसके बाद कल और जादा विजिस एट्यूल था इस वजह से कल भी वीडियो नहीं दे पाया तो मैं फाइनली वस यह थैंक्यू बोलना चाहता था सभी अपने यूट्यूब पर मेरे जितने भी दोस्त फ्रेंड्स और जितने भी देखने वाले लोग हैं उन सबको और फाइनली जो यूट्यूब की टीम है उनको मेरा शुक्रिया थैंक्यू तक्रिवन 6 महीने प्रोस 17 को मोनेडाइशन इनेबल हुआ है यानि एक साल पूरा कंप्लीट होने के बाद हाला कि मैंने अपना पहला जो वीडियो है वह एक जनवरी 2018 को डाला था तो अभी मुझे एक साल वीडियो डाले हुए लगवा कंप्लीट होने वाला है अपना करियर स्टार्ट की हुए यू सपोर्ट कर रहा है आप लोगों के प्यार की बज़े से ही मैं अपने इस चैनल को यहां तक लेकर आपाया हूँ लेकिन यह जो एक यूट्यूबर का सपना होता है यहां तक आने का मोनेडाइशन इनेवल होने का वो सिर्फ एक यूट्यूबर ही महसूस कर सकता है और मैं आ वा शुरुवात है और अभी कुछ टाइम और लगेगा प्रोसेस होने में अभी जो मेरे पास इमेल आया था आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं जैसा कि आप लोग देखने अपनी स्क्रीन पर ये मेसेज आया था मुझे परसों सुबह चार बच कर कुछ मिनट्स प ला हूं तो मेरे लिए काफी खुसी का अनुभव है दोस्तों बहुत ही अच्छा लग रहा है मौन डैशन एनेबल होने के बाद में अब मैं अपने चैनल पर और महनत करना चाहता हूं और इसको आगे ले जाना चाहता हूं और उसके लिए मुझे जरूरत है आप लोग के प्यार और सपोर्ट की तो प्लीज आप लोग अपना प्यार सपोर्ट बनाये रखिए और ऐसी वीडियो देखने के लिए जुड़े रहे करें काकाज के साथ और क्या बोलूं आप लोग को बस थैंक्यू बोलने के लिए वीडियो था मेरा और अभी भी मेरा थोड़ा इस वीडियो में आपको बताता हूं कि आप लोग केमरे की क्यालिटी पर विल्कुल भी फोकस ना करें यह मैं अपने फ्रेंट केमरे के मोवाइल से सूट कर रहा हूं मेरा एक ही मोटिव रहता है कि आप लोगों को जो मैसेज मुझे देना है वह आप लोग तक पहुंच ज जाएगा लेकिन थैंक्यू अगर हो गया तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का एक बार फिर्स से तब तक के लिए जुड़े रिकाकास के साथ और देखते रहिए ऐसे ही तमाम जान करें और क्रिकेट से जुड़ी तमाम अपडेट्स धन्यवाद